ये देखिए, ये पंखे का एकदम टेस्टिंग का साउंड प्रूफ रूम है। अच्छा देखिए, साउंड प्रूफ का पर्पस क्या है कि पंखे में किसी भी प्रकार का अगर नॉइज़ है तो ये नॉइज़ का पता आपको चलना चाहिए। अब देखिए, ये ऑटोमेटिक चलता है, उधर से पीछे से पंखा आएगा और इधर से चेक होगा। मतलब ये क्या पास हो गया?
जी सर पास करने हाँ पास करने टिक लगाना
ओके। अच्छा, पास करते हैं तो टिक लगा देते हैं।
जी।
अच्छा, फिर बाद में इस टिक को तो हटा दिया जाता होगा।
नहीं, इसके ऊपर नेम प्लेट लगा दी जाती है ताकि ये रहे कि ये पास किया है हमने।
अच्छा, वो टिक अंदर नेम प्लेट में रहेगा।
हाँ हाँ अंदर रहेगा।
अच्छा, वेरी गुड।
और जो फैल है उस पर लिख देते हैं जो फिक्सन साउंड।
अच्छा, इसको जो चेक करते हैं इसका तरीका क्या है? जैसे मान लीजिए एक पंखा यहाँ पड़ा हुआ है,
ये सर सैंपल के लिए रखा है। जैसा पैर फर्स्ट यहाँ आएगा तो यहाँ एच भी होगा हमारा लीकेज करंट।
लीकेज करंट।
हाँ उसके बाद सर यहाँ हमारा एल आता है लो लो वाट स्टेशन।
अच्छा, हाँ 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 हाँ।
और फिर इसके बाद running test N N W. यहाँ पर हम फिक्सन you भी हाई वाट तो नहीं है वाट वगैरह सारी चीज़ चेक करते हैं यहाँ।
तो ये अच्छा, लॉकिंग वगैरह
लॉक वाट चेक करते हैं कि लॉक वाट
कितना लॉकिंग रहना चाहिए?
सर साठ के करीब पचपन से पचपन से साठ के बीच में होना चाहिए लॉकिंग।
अच्छा, साठ लॉकिंग।
हाँ जी सर।
बाप रे बाप। ये देखिए, ये बेरिंग टाइप का सब लगा हुआ है, ऑटोमेटिक चल रहा है ये। इसमें एक लाइन से पंखा पीछे से आते जाएगा। ये पूरा एकदम साउंड प्रूफ रूम है, एयर कंडीशन एसी है, ये पूरा मशीन है। हम लोग जनरली क्या करते थे, लॉकिंग चेकिंग करने के लिए हम लोग का भी मशीन था, लेकिन इतना हाईटेक मशीन नहीं होता था। हम लोग का सिंपल एक मशीन होता था जनरली। अब यहाँ इंटरनेशनल ब्रांड का पंखा तो अपना बनना नहीं था, अपना लोकल ब्रांड का पंखा बनता था। तो हम लोग का एक सिंपल उसी टाइप का हाई वोल्ट ये लॉकिंग टेस्टिंग मशीन होता था। तो हम लोग क्या करते थे, पंखा में लाइन दे देते थे। लाइन देने के बाद हम लोग देखते थे कि 220 वोल्ट पे ये कितना वाट कंज्यूम कर रहा है। हम लोग फर्स्ट ये देखते थे 220 पे। अगर मान लीजिए 220 पे वो 50 वाट कंज्यूम कर रहा है, तो चलते हुए मोटर को हम लोग क्या करते थे, रोक लेते थे। बिल्कुल चलते हुए मोटर को हम लोग रोक लेते थे और रोकने के बाद देखते थे कि वो कितना वाट अब कंज्यूम कर रहा है। अगर रोकने पे वो 90 वाट तक कंज्यूम कर रहा है तो 90 माइनस फिफ्टी यानी वो जो लॉकिंग आया वो 40 का लॉकिंग आया। तो 40 का लॉकिंग भी हम लोग के लिए कम नहीं था। अब यहाँ देखिए, अभी थोड़ी देर के बाद जब उधर से लाइन से, अभी तो जस्ट चेकिंग स्टार्ट हुआ है, पंखा जब आने लगेगा तो फिर एक वीडियो में उसको हम दिखाते हैं। देखिए यहाँ की सबसे बड़ी खूबी एक चीज़ देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि एक एक रिमोट में बैटरी लगा के रिमोट की टेस्टिंग हो रही है। मतलब ये समझिए, जहाँ से रिमोट बन के आया होगा वो तो एक बार चेक किया होगा, लेकिन कंज्यूमर के पास जाने के पहले एक एक रिमोट की टेस्टिंग हो रही है। ये है इनका BLDC का रिमोट। इसमें देखिए आपको साफ साफ दिख रहा है, ऊपर का जो बटन है, एक तो ये ऑन ऑफ हो गया, एक से ऑन कीजिए दूसरे से ऑफ कीजिए। अगर आप सीधा एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार, पाँच तो है ही, बीच में एक फुल स्पीड का ऑप्शन है। दूसरा टाइमर में बड़ा स्पष्ट है, ये रिमोट हमको थोड़ा अलग टाइप का दिखा। जनरली लोग प्लस माइनस करके टाइमर ये वो करते हैं, यहाँ पे साफ लिखा है अगर आप दो पे प्रेस करेंगे तो ये दो घंटा चल के बंद हो जाएगा, अगर आप चार पे प्रेस करेंगे तो चार घंटा चल के बंद हो जाएगा, छः पे तो छः घंटा और आठ पे आठ घंटा। मतलब इस तरह से आप एक तो BLDC power save करता है और दूसरा अगर आपको मान लीजिए कि यूज़ कम है तो आप सीधा टाइमर लगा के चले गए। उस हिसाब से एक अलग फैसिलिटी इनके पंखे में है कि एक रिवर्स स्पीड का यहाँ पे ऑप्शन है। ये देखिए रिवर्स। अब बोलिएगा पंखा का काम तो हवा ऊपर से नीचे देने का है, तो ये रिवर्स का फिर मतलब क्या है? मतलब ये है कि अगर आपको डायरेक्ट हवा नहीं चाहिए और घर में एयर का रोटेशन चाहिए तो ये जब रिवर्स आप प्रेस करेंगे तो ये क्या करेगा, नीचे का हवा को ऊपर ले जाएगा और ऊपर से छत के द्वारा ये सर्कुलेट करेगा। मतलब एक फीलिंग आपको मिलेगा। अब देखिए एक एक रिमोट की चेकिंग यहाँ पे पंखे से की जा रही है, तो इतना टाइम टेकिंग काम है। अब एक एक रिमोट का एक एक स्पीड से पंखे पे चेक हो रहा है, तो इसमें टाइम लगता है। लेकिन क्या है कि जब आप कोई इंटरनेशनल ब्रांड को एस्टेब्लिश करते हैं तो सबसे बड़ी खूबी, माल बनाना तो सब बना ले, लेकिन स्टेप बाय स्टेप उसकी टेस्टिंग वो सबसे इम्पोर्टेंट है कि इतना दूर दूर माल जाता है, कहीं से किसी प्रकार का कोई रिजेक्शन नहीं आ जाए। ये जो मॉडल आप देख रहे हैं ये BLDC का एथरा मॉडल है, यानी BLDC का जो स्टार्टिंग मॉडल है उसको यहाँ पे एथरा नाम से रखा गया है और उसका ये टोपाज कलर है। देखिए एक और चीज़ मैं दिखाना चाहूँगा कि जिस रिमोट से जो पंखा टेस्ट हो रहा है, ठीक है, उस रिमोट को उसी फैन के साथ यहाँ पे टैग कर दिया गया। मतलब ये पंखा फुल्ली चेक हो गया हर तरह से, और जिस रिमोट से हुआ उस रिमोट को वापस से पैक करके, और देखिए ये इसमें हाँ पॉलीथीन लगा दिए। अब ये क्या करेंगे, इसके साथ इसको टैग कर देंगे। मतलब जब ये आगे के सेक्शन में जब ये पैकिंग में जाएगा तो ये उसी रिमोट को ही पैक किया जाएगा। तो एक एक पंखा का एक एक रिमोट यहाँ पे टेस्ट हो रहा है। अच्छा, इसमें थोड़ा सा आप हमको गाइड कीजिए कि क्या-क्या चीज़ की आप चेकिंग करते हैं, कैसे करते हैं एक एक पंखे को, बताइए ज़रा सा।
जी सर, सबसे पहले हाई वोल्टेज करते हैं, लीकेज करंट चेक करते हैं।
वो कैसे करते हैं आप बताइए ज़रा सा।
ये मशीन को यहाँ से ऑन करेंगे हम, इसको यहाँ से बंद करेंगे।
ठीक है,
अब इसमें लीकेज करंट होगा तो बीप आएगी। अब इसमें हाँ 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 अब ये सही है हमारा पंखा तो हम इसको बंद कर देंगे इससे हमारा पंखा सही है।
अच्छा अब ये अभी कनेक्शन इसमें आ गया। हाँ हाँ ठीक है।
इसका हमारा एल बी एस आता है, इसका एक सौ बीस का हाँ लो वाट स्टेशन।
एल बी एस क्या है पहले ठीक से समझाइए। मैं चाहता हूं कि एक एक लोगों को एक एक चीज़ का पता चले पारदर्शी रूप में।
जी सर, लो लो वाट स्टेशन है हमारा ये।
हाँ, एल बी एस मतलब लो वाट स्टेशन, ठीक है।
जी सर।
उसमें आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे?
जी सर, ये यहाँ पे ये चेक करते हैं कि पंखा रनिंग कर रहा है या नहीं कर रहा,
अच्छा,
कम बिजली पे लो लो वोल्टेज
कम बिजली पर, लो वोल्टेज।
लो वोल्टेज पे कितना वोल्ट पे आप चेक ये?
हाँ, एक सौ बीस पे होता है बी एल
एक सौ बीस पे सही
अच्छा,
डी सी।
आएगा।
120 पे आप चेक करते हैं कि उस पे ये फुल फंक्शन कर रहा है कि नहीं कर रहा है।
जी जी
120 तो सर कहीं जाता नहीं है वोल्टेज, है ना। 180, 170, और आज के डेट में हमारे सरकार के द्वारा इतना अच्छा वोल्टेज या पावर के सेक्टर में इतना काम हो रहा है कि लो वोल्टेज का कहानी तो अब लगभग ख़त्म है। लेकिन फिर भी यहाँ पे अगर गांव देहात तक बीएलडीसी, देखिए चूँकि यहाँ का पंखा जो है ना, राहुल जी का मेन मोटिव क्या है कि इनका पंखा गांव-गांव तक पहुँचे।
सौ भी आएगा तीस आएगा
ये आम आदमी को कनेक्ट करने वाला पंखा है, इस पे ये फोकस्ड हैं कि इनका पंखा कैसे गांव-गांव के लोग तक पहुंचे, तो इसलिए यहाँ पे लो वोल्टेज की भी चेकिंग हो रही है। आगे बताइए, आगे क्या करते हैं?
N N W sir.
N L W, ये क्या है भाई?
जी sir, no low watt station, load low load watt sir, बिना लोड के चेक कर रहे हैं इसमें कितनी वाट आ रही है हमारी पंखा सही।
no low watt station, ये क्या हुआ? तो बिना लोड के तो जीरो आनी चाहिए,
नहीं नहीं एक स्टेज एक स्टैंडर्ड साइज स्टैंडर्ड
नहीं सर, बिना लोड के तो वाट स्टेशन है ना सर।
एक
दे रखा है।
हाँ हाँ, दो सौ तीस हमने वोल्टेज दे रखी है, इसमें हमारी वाट आएगी।
स्टैंडर्ड है।
मैक्सिमम 230 वोल्ट है
अच्छा, बिना, बिना वाट लोड का भी,
हाँ हाँ,
बिना ब्लेड का। हाँ
बिना ब्लेड का, तो अभी दिख रहा है लोड इस पे।
बिना ब्लेड। हाँ जी, इसको हम पहले कनेक्ट करेंगे पंखे से, ऑन वाला बटन दबाएंगे, इसको ऑन करेंगे, ये हमारा इससे कनेक्ट हो गया।
हाँ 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 हाँ, अच्छा,
इस रिमोट से हमारी पंखा फैन कनेक्ट हो गया,
तो फैन को अभी ऑफ कर दीजिए जरा।
ये इससे ऑफ हो गया,
ऑफ हो गया। अब ये कितना ऑफ मोड में खड़ा है
ज़ीरो आएगा ऑफ
जीरो जीरो ऑफ मोड में जीरो जीरो
देखिए, ऑफ मोड में कोई कंजम्पशन नहीं है, पंखे में लाइन दिया हुआ है, स्टैंड बाय में पंखा है, कंजम्पशन is zero. अच्छा, अब इसको ऑन कीजिए एक नंबर पे,
ऑन एक नंबर।
एक नंबर पे हम लोग हैं। अब आप लोग देखिए कि एक नंबर में क्या पावर कंज्यूम करता है, एकदम गौर से देखिएगा। ये है ना कंजम्पशन मीटर,
जी जी,
पाँच वाट
अभी देखिए वाट में दो वाट, दो वाट का कंजम्पशन है, मात्र दो वाट।
ये वाला
एक नंबर स्पीड में अगर पंखा आप चला रहे हैं नो लोड पे, मतलब विदाउट ब्लेड पे, ब्लेड पे कितना जाएगा एक्स्ट्रा?
नो लोड बत्तीस
फुल वाट पे जाएगा तीस।
नहीं नहीं, वो तो फुल पे जाएगा ना।
फुल लोड पे। हाँ
अगर एक नंबर पे ब्लेड लगा रहेगा तो
तो बीस मैक्सिमम बीस वाट।
उतना भी नहीं जाएगा, ब्लेड से तीन चार वाट का ही डिफरेंस आता है।
जी
नहीं बीस से पच्चीस तक का डिफरेंट आता है।
अच्छा देखिए, अभी नो, अभी एक नंबर पे है ना।
जी,
पाँच स्पीड पे पाँच स्पीड पाँच पे कर
अच्छा, अब दो नंबर पे कीजिए इसको, नहीं नहीं सीधा दो पे कीजिए अभी।
ये दो पे हो गया।
हाँ, दो पे देखिए इसका क्या, नो लोड पे क्या है, दो पे अढ़ाई वाट, अढ़ाई वाट भी नहीं है, टू पॉइंट वन भी नहीं, दो ही वाट।
ढाई चेंज होता रहता है।
चलिए अब आइए तीन पे,
फिर तो कम
स्पीड जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे कंजम्पशन पे ध्यान दीजिएगा। अभी 2.3 वाट ये या टू अढ़ाई वाट पकड़ लीजिए ना, अधिक से अधिक कि अढ़ाई वाट यही होगा। अभी आइए एक स्पीड और बढ़ाइए, चार नंबर पे आइए। ये देखिए चार नंबर पे इसका कंजम्पशन को गौर से देखिए। अभी भी तीन वाट हम लोग टच नहीं किए हैं। यहाँ पे आइए, आगे बढ़िए।
पाँच
ये पाँच पे विदाउट लोड पे पाँच पे कंजम्पशन जाएगा थ्री पॉइंट थ्री वाट, मात्र थ्री पॉइंट थ्री वाट। क्या सोच रहे हैं विदाउट लोड पे? अब ब्लेड पे कितना प्लस होगा वो हम लोग ब्लेड पे भी टेस्टिंग रूम में जाइएगा। ये मैक्सिमम फाइव पे है, इसका फुल कीजिए तो फुल स्पीड, ये देखिए फुल स्पीड है थ्री पॉइंट थ्री या थ्री पॉइंट फोर। इसके अलावा और क्या चेक करते हैं इसमें?
जी रिवर्स चेक करते हैं।
रिवर्स चेक करते हैं। ये देखिए रिवर्स की चेकिंग हो रही है, पंखा रुक गया और रुकने के बाद अब ये रिवर्स मोड में चलेगा ऑटोमेटिक। ये रिवर्स, ये एक स्पेशल फीचर है जिससे आप हवा को नीचे से ऊपर की तरफ कर सकते हैं। और भी कोई टेस्टिंग करते हैं इसमें?
जी इसमें साउंड वगैरह देखते हैं अनबैलेंस तो नहीं है।
हाँ, बैलेंस अनबैलेंस की चेकिंग करते हैं।
जी साउंड तो नहीं आ रहा, किसी चीज़ का फिक्शन तो नहीं आ रहा, कोई।
आवाज़ नहीं कर रहा कोई किसी प्रकार की।
देखिए आवाज़ की चेकिंग के लिए ये साउंड प्रूफ कमरा बना हुआ है, एकदम छोटा, आठ बाई छः का ये कमरा है लगभग, हमको लगता है आठ फुट बाई छः फुट। इसमें भी एक टन का एसी यहाँ लगा हुआ है। और यहाँ पे एकदम बाहर बहुत शोर है कारखाने का, लेकिन यहाँ हम लोग को कोई नॉइज़ नहीं मिल रहा है, क्योंकि पंखे की आवाज़ को हमको पकड़ना है कि पंखे में कोई आवाज़ तो नहीं है। चलिए इस तरह से देखिए अपना टेस्टिंग का काम जारी रखिए। उधर पीछे से देखिए पंखा आ रहा है, जैसे जैसे ये चेक करेंगे एक एक पंखा आगे बढ़ेगा और जो रिमोट से वो पंखा चेक होगा वो रिमोट को वापस इसमें ऐड कर दिया जाएगा ताकि वही रिमोट पैक हो।
कोई थोड़ा चल कोई थोड़ा चल रहा
मतलब बड़ा शांतिपूर्वक।
यहाँ वन के भी कर रखा हूँ
और इस तरह का यहाँ एक नहीं एक और लाइन है, देखिए वहाँ पे आप देख रहे हैं दो लाइन है। तब यहाँ पे 24 मॉडल में पंखा का हिम्मत किया गया है, कम बड़ी बात नहीं है, एक नहीं दो दो लाइन पे पंखा चेक हो रहा है।
कम देखेगा करके। साठ सत्तर तक ला तो सही।
बहुत अच्छा लगा।